जनरली एक फर्टाइल मेथड सबको बताई जाती है, पर वो फर्टाइल मेथड कभी कभी फेल हो जाती है और आपको प्रेगनेंसी नहीं रुकती। पर मैं इसके अलावा आपको दूसरा ऐसा मेथड बताने वाली हूँ जिससे आप प्रेगनेंसी कंसीव कर सकते हो। तो ये सरल तरीका प्रेग्नेंट होने के लिए जो मैं बताने वाली हूँ वो बहुत ही अच्छा है और प्रेगनेंसी इससे आप कंसीव कर सकते हो, बहुत जल्दी आप प्रेग्नेंट हो सकते हो। पर आपको उससे पहले थोड़ी सी नॉलेज देना चाहूँगी। जो पुरुष का स्पर्म होता है उसकी थोड़ी नॉलेज और जो महिला का अंडा होता है उसकी थोड़ी नॉलेज। तो देखो, महिला का जो अंडा होता है महीने में एक बार निकलता है। मोस्टली एक महीने में पीरियड साइकिल आती है, पर किसी किसी महिला की दो महीने तक पीरियड साइकिल आती ही नहीं है, लेकिन वो दो महीने में एक बार तो भी अंडा निकलता है। तो किसी की बीस दिन में पीरियड साइकिल आती है तो बीस दिन के जो बीच में होता है उसका अंडा निकल जाता है। किसी की थर्टी फाइव डे की साइकिल होती है, किसी की फोर्टी फाइव डेज़ की होती है और किसी की ट्वेंटी फाइव दिन की साइकिल होती है। तो आप उससे और जल्दी प्रेग्नेंट हो सकते हो। तो आपको ये समझना होगा कि अंडा यानी वो जो अंडा है वो 24 घंटे तक ज़िंदा रहता है, यानी किसी अंडाशय से यह अंडा बाहर जब निकलता है तो वो सिर्फ 24 घंटे तक ही जीवित रहता है, यानी एक दिन तक वो जीवित रहता है। और पुरुष जो होता है, जब पुरुष का स्पर्म बाहर निकलता है तो वो बहत्तर घंटे यानी तीन दिन तक ज़िंदा रह सकता है। तो इसमें समझने वाली बात यह है कि महिला का अंडा एक दिन और पुरुष का जो स्पर्म है वो तीन दिन, इसका मतलब वन प्लस थ्री फोर होता है, यानी उसकी जो टोटल आती है वो चार दिन की आती है। तो यही तकनीक जो है वो आपको प्रेगनेंसी के लिए लेके चलना है। जब महिला की महिला की पीरियड ब्लीडिंग स्टार्ट होती है, चाहे वो एक दिन चले, दो दिन चले या फिर तीन दिन चले, तो उस दौरान आपको प्रेगनेंसी नहीं रुकती, क्योंकि वो जो होता है प्रेगनेंसी में ब्लीडिंग होती है, सॉरी पीरियड्स की ब्लीडिंग होती है, उस टाइम आपको प्रेगनेंसी नहीं होती है। और जिस जितने दिन आपकी ब्लीडिंग होती है उसके दो दिन, उसके सामने के जो दो दिन होते हैं उसमें भी आपको प्रेगनेंसी नहीं होती है। तो उसमें अगर आप संबंध बनाते हो तो प्रेगनेंसी के कोई भी चांसेस नहीं होते हैं। लेकिन जो ब्लीडिंग ख़त्म हो गई उसके दो दिन बाद आपने नहीं बनाना है, उसके दो दिन, उसके नेक्स्ट डे मतलब समझ लो आपके तीन दिन पीरियड पीरियड की जो ब्लीडिंग है वो चली, उसके दो दिन आपको बिल्कुल भी रिलेशन नहीं बनाना है, उसके दो दिन बाद आपको रिलेशन बनाना स्टार्ट करना है। और तो आपको प्रेगनेंसी नहीं रुकती और उसके दो दिन बाद भी आपको प्रेगनेंसी नहीं होती है। उसके दो दिन बाद मतलब जो आपके फाइव डेज़ है उसको निकाल के उसके दो दिन बाद आपको प्रेगनेंसी के लिए अल्टरनेट डेज़ पर आपको रिलेशन बनाना है, संबंध बनाना है। आपको ये रिलेशन क्यों बनाना है? क्योंकि आपको यही पता नहीं है कि आपका जो एग है वो कब रप्चर होगा, लेकिन अपने दो दिन पहले से, तीन दिन पहले से ही रिलेशन बना लिया तो जो स्पर्म होते हैं वो ऑलरेडी वहाँ पर मौजूद होते हैं। जहाँ कहाँ पर मौजूद होते हैं? फैलोपियन ट्यूब में मौजूद होते हैं। और जब भी अंडा फर्टिलाइज्ड होता है, अंडा वहाँ से फूटता है और अंडा रप्चर होता होता है तो वो भी फैलोपियन ट्यूब में आ जाता है।
और अगर उसको वहाँ पर स्पर्म मिल जाता है तो वो इजीली फर्टिलाइज्ड हो जाता है और प्रेगनेंसी गारंटीड हो जाती है। तो आपको करना क्या है, पीरियड के सातवें आठवें दिन छोड़कर, सॉरी छठवें सातवें दिन छोड़कर आपको आठवें दिन से अल्टरनेट डेज पर कंटिन्यू रिलेशन बनाना है, क्योंकि आपको पता ही नहीं है कि आपका जो एग है वो कब रप्चर होगा, वो बारहवें दिन में रप्चर होगा, तेरहवें दिन में रप्चर होगा या फिर चौदहवें दिन में रप्चर होगा। कभी-कभी क्या होता है, जो ओवल्यूशन का टाइम होता है वो और भी आगे बढ़ जाता है, इसलिए वहाँ पर अगर स्पर्म वहाँ पर अवेलेबल है तो प्रेगनेंसी के जो चांसेस है वो हाई हो जाते हैं, बढ़ जाते हैं। पर कई बार ऐसा होता है कि जो पार्टनर होते हैं वो अवेल मतलब नहीं रहते हैं, रिलेशन नहीं बना पाते हैं, अल्टरनेट डेज पर मुमकिन नहीं होता होते हैं। तो ऐसे में आपको क्या जो मैंने बताया वन प्लस थ्री जो फॉर्मूला है वो यहाँ पे आपको अप्लाई करना है। अगर आपने तीन दिन पहले रिलेशन बनाया है, अब तीन दिन का आपको गैप आ गया, फिर चौथे दिन आपको फिर से रिलेशन बनाना है, तो क्या होगा, आपका जो अंडा है वो एक दिन तक ज़िंदा रहता है, लेकिन आपके जो स्पर्म है वो तीन दिन तक ज़िंदा रहते हैं। आपको ये पता है कि आपका अंडा कब रिलीज़ होगा, लेकिन जो स्पर्म है उसकी भी तीन दिन की जीवित रहने की क्षमता होती है, चौथे दिन वो भी मर जाता है। इसलिए चौथे दिन आपको फिर से रिलेशन बनाना है। अगर आप अल्टरनेट डेज पर रिलेशन बना नहीं पा रहे हो तभी आप तीन दिन के रिलेशन बना सकते हो। आपको अल्टरनेट डेज पर डॉक्टर क्यों बोलते हैं रिलेशन बनाने के लिए, क्योंकि कई बार क्या होता है जो पुरुष के जो स्पर्म होते हैं वो थोड़े वीक होते हैं, इसलिए डॉक्टर अल्टरनेट डेज पर बोलते हैं। प्रेग्नेंट प्रेगनेंसी के चांसेस को हाई करने के लिए डॉक्टर अल्टरनेट डेज पर रिलेशन बनाने के लिए कहते हैं। किसी किसी के जो स्पर्म है वो एक या एक ही दिन दो दिन ही ज़िंदा रह सकते हैं, क्योंकि किसी किसी के जो स्पर्म की क्वालिटी होती है, मोर्टेलिटी होती है, उसमें कमज़ोरी होती है, इसीलिए डॉक्टर अल्टरनेट डेज पर रिलेशन बनाने के लिए कहते हैं। लेकिन आपको क्या करना है, चार दिन से ज़्यादा आपको रिलेशन बनाने की जो गैप है वो नहीं रखना है। आपको मैक्सिमम तीन दिन के अंदर रिलेशन बना लेना है या फिर चार दिन के अंदर ही रिलेशन बना लेना है। आपकी साइकिल रेगुलर हो या फिर इरेगुलर हो, वन प्लस का फार्मूला, वन प्लस थ्री का फार्मूला आपको अप्लाई करना है। और ये जो वन प्लस थ्री का फार्मूला है वो साइकिल इरेगुलर और पीरियड की साइकिल रेगुलर दोनों में भी उपयोगी हो सकता है। इसी के साथ जो फर्टाइल डेज होते हैं आपको वो भी फॉलो करना है। फर्टाइल डेज क्या होते हैं और फर्टाइल डेज कैसे निकालते हैं, इसका चैनल पर डेडिकेटेड वीडियो अवेलेबल है, आप जाकर चेक कर सकते हो। ये जो मेथड है बहुत ही इंपॉर्टेंट मेथड है उन कपल के लिए जो साथ में नहीं रह पा रहे हैं और जल्दी से जल्दी प्रेगनेंसी के लिए ट्राई कर रहे हैं और प्रेग्नेंट होना चाहते हैं।
इस मेथड से जल्दी से जल्दी आप प्रेग्नेंट हो सकते हैं और ये सबसे आसान तरीका होता है प्रेगनेंसी अचीव करने का। ऐसे इस आसान तरीकों को फॉलो करें और प्रेगनेंसी के चांसेस को हाई करें। ये वीडियो की जानकारी आपको अच्छी लगी है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल नोटिफिकेशन ऑन करें ताकि आने आगे आने वाले हर नए वीडियो के अपडेट्स आपको सबसे पहले मिलते रहे। चैनल को शेयर करें और लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो के लिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो अच्छा लगे तो कमेंट करके ज़रूर बताएं।